स्टूडेंट, आज की इस video mein ham log class 12th math का चैप्टर फर्स्ट जो है संबंध और फलन यानी कि relation and function, उसके हम लोग क्या करेंगे, चैप्टर वन जो आपका है उसके हम लोग क्या करेंगे, question number 5 से हम लोग सॉल्व करेंगे। इसके पहले के लेक्चर मतलब जो भी क्वेश्चन है उसको मैंने प्रीवियस लेक्चर में करा रखा है, तो आप जाकर के वहाँ से देख सकते हैं। पहले आप उसको देख लीजिए, तब आप इस मतलब video पे आएंगे तो इसमें कराए हुए सारे क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ में आएंगे। तो देखिए question number 5 से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसके पिछले क्वेश्चन को अगर आपको देखना है सारे तो आप प्रीवियस लेक्चर में देख सकते हैं। तो देखिए question number 5 में क्या बोल रहा है, जांच कीजिए कि क्या आर में आर, देखिए ये वाला जो आर है, जो ये वाला जो आर है ये रियल नंबर यानी कि वास्तविक संख्या के लिए है, तो इसको हम लोग आर डैश से दिखा देते हैं क्योंकि दोनों सेम हो जाएगा। तो आर डैश में आर बराबर, और ये वाला जो आर है ये संबंध वाला आर है, ठीक है, आर बराबर ए कॉमा बी, और यहाँ पे कंडीशन दे रखी है ए लेस देन और इक्वल टू बी क्यूब द्वारा परिभाषित संबंध स्वतुल्य सममित अथवा संक्रामक है, पूछा जा रहा है। देखो क्वेश्चन मार्क लगा है ना, पूछा जा रहा है। तो सबसे पहला हम लोग क्या निकालते हैं, स्वतुल्य निकालते हैं। तो यहाँ पे निकालेंगे स्वतुल्य, ठीक। तो स्वतुल्य के लिए डेफिनेशन क्या होती है हम सभी को पता है कि एक ही जैसे एलिमेंट आपके आर में बिलोंग करने चाहिए, ठीक है। तो ये जो हमारे पास आर बराबर संबंध दे रखा है इसको हम लोग एक साइड में नोट कर लेते हैं, ए कॉमा बी दे रखा है और इसके लिए कंडीशन है A less than B cube, ठीक, ये हमारे पास दे रखा है। तो देखो हम लोग क्या करेंगे, जब आपका ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है तब आपका ए लेस देन और इक्वल टू बी क्यूब, तो उसी तरीके से जब ए कॉमा ए आर में बिलोंग करेगा तो हम लिख सकते हैं ए लेस देन और इक्वल टू ए क्यूब, ठीक, ये लिख सकते हैं। देखो जब ए, ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है तब ये कंडीशन बन रहा है, उसी तरीके से ए ए जब बिलोंग करेगा तो ये कंडीशन बन जाएगी। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से हम लोग ए की वैल्यू अगर ए की वैल्यू अगर हम लोग वन बाई टू ले लेते हैं वास्तविक संख्या में, तो यहाँ से हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं one by two less than और इक्वल टू वन बाई टू का क्यूब, ठीक, वन बाई टू का क्या हो गया, क्यूब हो गया। तो यहाँ से हम लोग लिखेंगे one by two less than और equal to one by cube का मतलब वन बाई टू का क्यूब कितना हो जाएगा, वन बाई एट हो जाएगा, ठीक, कितना हो जाएगा, वन बाई एट हो जाएगा। अब जरा आप ही बताओ वन बाई टू बड़ा है कि वन बाई एट बड़ा है, तो हम सभी जानते हैं कि यहाँ से क्या बड़ा है, वन बाई टू बड़ा है, ठीक। आप इसको करके देख भी सकते हो, तो वन बाई टू बड़ा है तो इसको आप कैसे छोटा लिख दिए, one by two less than one by eight कैसे हो सकता है, जब भी होगा one by two greater than one by eight होगा। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या कह देंगे, ये ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो इस कंडीशन में ये जो आर आया है हमारे पास स्वतुल्य, स्वतुल्य नहीं है, ठीक, नहीं है, तो ये हमारे पास इसका हो जाएगा। अब उसी तरीके से दूसरी चीज़ हम देखते हैं, दूसरी चीज़ हम लोग क्या देखते हैं, सममित देखते हैं। तो सममित देखते हैं, तो यहाँ से देखेंगे सममित के लिए हमारे पास आ, क्या होती है डिफिनेशन, हम सभी को पता है कि ए कॉमा बी अगर आपका आर में बिलोंग कर रहा है तो जस्ट इसका उल्टा बी कॉमा ए भी आर में बिलोंग करना चाहिए, ठीक, ये क्लियर है। अब देखिए यहाँ से हम लोग लिखेंगे, इसको लेकर चलेंगे और इसको प्रूफ करेंगे। तो यहाँ से लिखेंगे सिंस, यहाँ से हम लोग लिखेंगे ए कॉमा बी belongs to R. तो देखिए जब आपका ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है, ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है, तब कहा जा रहा है ए लेस देन और इक्वल टू बी क्यूब, ठीक, ये कहा जा रहा है आपका। तो उसी तरीके से हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अब ए की वैल्यू को हम लोग यहाँ पे वन मान लेते हैं, ठीक, और बी की वैल्यू को हम लोग टू मान लेते हैं। सर ये कैसे पता चल रहा है, ये हम जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चन की उस तरीके से हमें पता चलता जाएगा कि ए की वैल्यू हम क्या रखें कि रिफ्लेक्सिव हो जाए, सिमेट्रिक हो जाए, ये सब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे लिखेंगे ए की वैल्यू वन लेस देन और इक्वल टू, यहाँ से लिखेंगे टू, टू का क्यूब हो जाएगा, ठीक, कितना हो जाएगा टू का क्यूब, तो यहाँ से हम लोग लिखेंगे वन लेस देन और इक्वल टू, यहाँ से ये हो जाएगा टू का क्यूब कितना हो जाएगा एट हो जाएगा, ठीक, कितना हो जाएगा एट हो जाएगा। तो देखो इसका मतलब ये कि जब ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है तो बी कॉमा ए भी आर में बिलोंग करना चाहिए। उसी तरीके से कह रहा है जब वन लेस देन एट होता है तो कह रहा है कि आपका तब आपका एट लेस देन वन भी होना चाहिए, ठीक। कभी आपका एट वन से छोटा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता ना। तो इस कंडीशन में हम लोग कह देंगे नॉट पॉसिबल। इस कंडीशन में तब यहाँ पे जो हमारा आर आएगा ये सममित नहीं होगा, ठीक, सममित नहीं है। वन आपका एट से छोटा तो होगा लेकिन आपका एट वन से कभी छोटा नहीं होगा, ठीक। उसी तरीके से अब थर्ड चीज हम लोग क्या निकालेंगे, संक्रामक यानी कि ट्रांजिटिव निकालेंगे। तो संक्रामक के लिए हमारे पास यहाँ तीन एलिमेंट होने चाहिए, ए बी सी। तो यहाँ से देखो इसकी क्या डिफिनेशन होती है, कहता है कि अगर ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है एंड बी कॉमा सी अगर आर में बिलोंग कर रहा है तब बी भी सेम होता है, तब ए कॉमा सी आर में बिलोंग करना चाहिए। ये संक्रामक की कंडीशन होती है। तो देखो जब आपका ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है तब हमारे पास क्वेश्चन में ही दे रखा है, जब ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है तो ए लेस देन और इक्वल टू बी क्यूब। तो यहाँ से हम लोग लिखेंगे जब ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है तो यहाँ से लिखेंगे ए लेस देन और equal to B cube and जब बी कॉमा सी आर में बिलोंग करेगा तो हम लोग लिख सकते हैं बी लेस देन और इक्वल टू सी क्यूब, ठीक। ये किसमें बिलोंग कर रहा है, ये भी आर में बिलोंग करेगा। उसी तरीके से यहाँ से हम लोग क्या लिख सकते हैं, तब ए कॉमा सी के लिए अगर ए कॉमा सी आर में बिलोंग कर रहा है तब हम लोग क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ए लेस देन और इक्वल टू सी क्यूब लिख सकते हैं, ठीक। ये लिख दिया हम लोगों ने। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, अब यहाँ से हम लोग ए की वैल्यू को हम लोग मान लेते हैं कितना, थ्री मान लेते हैं, बी की वैल्यू को हम लोग कितना मान लेते हैं, थ्री बाई टू रख लेते हैं, और सी की वैल्यू को हम लोग कितना रख लेते हैं, सिक्स बाई फाइव रख लेते हैं, ठीक। तो यहाँ से आप वैल्यू रखिए, वैल्यू रखने पर देखिए क्या आता है, ए की वैल्यू थ्री रखेंगे लेस देन और इक्वल टू बी का क्यूब यानी कि थ्री बाई टू का क्यूब हो जाएगा, एंड अब बी, बी की वैल्यू रखिए three by two less than और इक्वल टू सी का क्यूब यानी कि सिक्स बाई फाइव का क्यूब, तब ए लेस देन और इक्वल टू सी क्यूब रखेंगे यानी कि ए की वैल्यू आपके पास थ्री है लेस देन और इक्वल टू सी की वैल्यू है सिक्स बाई फाइव, इसका क्यूब हो जाएगा, ठीक।
अब यहाँ से आप देखिए, एक बात बताइए, यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है three less than और equal to six by five का क्यूब, अब इसमें आप बताइए कौन बड़ा है, बड़ा तो थ्री है। आप इसको कैलकुलेशन करके भी देख सकते हैं, इसका क्यूब करिएगा फिर इससे डिवाइड करिएगा तो देखिएगा ये थ्री से छोटी वैल्यू ही आएगी। तो लेकिन यहाँ पे थ्री लेस देन इतना लिखा है जबकि थ्री ग्रेटर देन इतना लिखा होना चाहिए, तो ये पॉसिबल नहीं है। तब हम यहाँ पर जो ये आर आया है हमारे पास, ये आपका संक्रामक नहीं होगा, संक्रामक नहीं है, नहीं है। तो ये हमारे पास इसका रिजल्ट हो जाएगा। स्टूडेंट ये हमारा क्वेश्चन हो जाता है कंप्लीट यहाँ से। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो स्टूडेंट ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ये क्वेश्चन बेहद इजी क्वेश्चन है। देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे करेंगे। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, सिद्ध कीजिए कि समुच्चय, हमारे पास एक सेट दे रखा है जिसमें एलिमेंट वन टू थ्री दे रखे हैं, ठीक है, समुच्चय में एलिमेंट दे रखे हैं। उसमें यहाँ पे बोल रहा है संबंध, ये जो आर है हमारे पास, आर बराबर दे रखा है वन कॉमा टू और टू कॉमा वन द्वारा, यहाँ पे बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है द्वारा प्रदत्त संबंध यहाँ पे आर सम्मित है किंतु ना तो स्वतुल्य और ना ही संक्रामक, यानी कि सिमेट्रिक तो है लेकिन रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, ट्रांजिटिव भी नहीं है, ठीक। तो ये हमें प्रूफ करके दिखाना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हम हेडिंग डालेंगे स्वतुल्य की, स्वतुल्य। तो यहाँ से देखिए स्वतुल्य के हम सभी जानते हैं। देखो हमारे पास सबसे पहले तो आर बराबर क्या दे रखा है, आर बराबर हमारे पास दे रखा है कितना, वन कॉमा टू और दे रखा है टू कॉमा वन। देखो कितना इजी क्वेश्चन है। और ये जो समुच्चय हमारे पास दे रखा है इसको हम ए मान लेते हैं। सेट ए में आपके एलिमेंट one comma two comma three ये दे रखे हैं, ठीक। तो यहाँ से देखो हम लोग सभी जानते हैं कि रिफ्लेक्सिव की यानी कि स्वतुल्य की कंडीशन क्या होती है, एक ही जैसे एलिमेंट आर में बिलोंग करने चाहिए आपके, ठीक है। तो देखो आपके सेट में जितने भी एलिमेंट है सबका पेयर होना चाहिए, सबका डबल होना चाहिए, यानी कि वन है तो वन कॉमा वन भी होना चाहिए, आर में बिलोंग करना चाहिए। टू है तो टू कॉमा टू भी आर में बिलोंग करना चाहिए, थ्री है तो थ्री कॉमा थ्री भी आर में बिलोंग करना चाहिए। कहीं भी दिख रहा है क्या वन कॉमा वन कहीं आर में बिलोंग कर रहा है? नहीं कर रहा है। टू कॉमा टू कहीं आर में बिलोंग कर रहा है? नहीं कर रहा है। उसी तरीके से थ्री वाला भी नहीं कर रहा है। तो हम कह देंगे कि यहाँ पे वन कॉमा वन आपका नॉट बिलोंग्स टू आर, इसीलिए आपका आर क्या हो जाएगा, स्वतुल्य नहीं होगा, यानी कि नॉट रिफ्लेक्सिव नहीं है। अब सेकंड, तो यही हमें प्रूफ करना था कि स्वतुल्य नहीं है और संक्रामक नहीं है, बाकी सिमेट्रिक है। अब दूसरा वाला हम निकालेंगे तो इसको हमें प्रूफ करना है कि संक्रा यह सममित है। तो दूसरी हेडिंग हम लोग जान, जानते हैं क्या डालते हैं, सममित यानी कि सिमेट्रिक। ये कहता है कि सर अगर आपका ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है तब आपका जस्ट इसका उल्टा बी कॉमा ए भी आर में बिलोंग करना चाहिए। ये बिल्कुल होगा, साफ साफ दिख रहा है आपको। आप सेट से ये दोनों ही उठाओ, जैसे आपने वन कॉमा टू उठा लिया और टू कॉमा वन उठा लिया, आप इसको ए बा मान लिए और इसको बी, ये भी बी हो गया और ये ए हो गया, यानी कि ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू वन। ये कह रहा है कि जब आपका, देखिए ये क्या कह रहा है, जब आपका ए कॉमा बी आर में बिलोंग करे तो बी कॉमा ए भी आर में बिलोंग करना चाहिए। तो देखो जब आपका जब आपका ए कॉमा बी आर में बिलोंग करेगा तब आपके पास ये बन रहा है, और जब बी कॉमा ए आर में बिलोंग करेगा तब टू कॉमा, यानी कि ये इसका मतलब ये कि जब आपका वन कॉमा टू आर में बिलोंग करे, जब वन कॉमा टू आर में बिलोंग करे तो इसका उल्टा टू कॉमा वन भी आर में बिलोंग करना चाहिए, तो दोनों ही बिलोंग कर रहा है, आर में है दोनों, तो इस कंडीशन में ये जो यहाँ पे आर आएगा ये आपका सममित होगा। देखिए कितने छोटे छोटे वाले कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन हैं ये आपके, ठीक है, बहुत ही इजी स्कोर कर ले जाएंगे अगर आप इस टाइप के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं तो। तीसरा चीज़ आप क्या निकालेंगे, संक्रामक, और इसे हमें प्रूफ करना है कि संक्रामक नहीं है, हमें प्रूफ करके दिखाना है, ठीक। तो इसमें हम, हमें क्या लेना होता है, तीन एलिमेंट लेने होते हैं। ये कहता है कि अगर आपका ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है, comma B comma C R में बिलोंग कर रहा है, दिस इम्प्लाइज दैट, यानी कि तब आपका ए कॉमा सी भी आर में बिलोंग करना चाहिए, ठीक। तो देखो हम लोग इसको लेकर चलेंगे, इसको प्रूफ करेंगे। तो देखो जब आपका ए कॉमा बी आर में बिलोंग करेगा तो यहाँ से हम लोग लिखेंगे वन बाई टू। देखो यही यहाँ पे आर में जो हमारे पास दे रखा है इन्हीं दोनों को उठाएंगे तो देखेंगे कि, अ, संक्रामक है कि नहीं, ठीक। तो यहाँ से वन कॉमा टू दे रखा है और टू कॉमा वन दे रखा है, ठीक, ये हमारे पास दे रखा है। तो यहाँ से देखो हम लोग क्या मानेंगे, यहाँ से हम लोगों को देखो इसको ए मान लेते हैं और इसको हम लोग क्या मान लेते हैं, बी मान लेते हैं, और ये भी बी हो गया। और यहाँ पे ए जो है आप इसको ए भी मान सकते हैं, सी भी मान लीजिए। अगर आप सी मानते हैं तो देखो ये कहता है जब ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है, ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है, तब बी कॉमा सी आर में बिलोंग कर रहा है, तब आपका जब आपका ए कॉमा बी आर में बिलोंग करे and B comma C R में बिलोंग करे तब आपका ए कॉमा सी आर में बिलोंग करना चाहिए, यानी कि ए कॉमा सी का मतलब वन कॉमा वन आर में बिलोंग करना चाहिए। आओ देखते हैं वन कॉमा वन आर में है कि नहीं, कहीं दिख रहा है क्या वन कॉमा वन? नहीं दिख रहा है ना, तो इस कंडीशन में ये नॉट बिलोंग्स टू आर हो जाएगा, तब ये आर आपका संक्रामक नहीं होगा, नहीं है, ठीक। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये हो जाता है क्वेश्चन हमारा कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर कौन सा सॉल्व किया हम लोगों ने, क्वेश्चन नंबर सिक्स हम लोगों ने सॉल्व किया। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। तो स्टूडेंट ये रहा हमारा next question, question number seven. देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या बोल रहा है, सिद्ध कीजिए। देखिए लैंग्वेज से बिल्कुल भी मत डरिएगा। इस देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, सिद्ध कीजिए कि किसी कॉलेज के पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी जो होती है कि समस्त पुस्तकों यानी कि सारी जो बुकें हैं के समुच्चय ए हैं, यानी कि जितनी भी बुक हैं उनका स-, जितने मतलब एक सेट है जिसमें क्या है सारी बुक हैं, ठीक। तो यहाँ पे बोल रहा है संबंध, यहाँ पे जो आर है आर बराबर दे रखा है एक्स कॉमा वाई, और बोल रहा है एक्स तथा यहाँ पे बोल रहा है एक्स तथा वाई में पेजों की संख्या समान है, यानी कि एक्स एक बुक है वाई एक बुक है, दो बुक हैं, दोनों बुक में नंबर ऑफ पेजेस बराबर हैं, यानी कि दोनों क्या हैं, अ, पेज की संख्या में समान है। द्वारा प्रदत्त यहाँ पे संबंध आर की, अ, तुल्यता संबंध बताइए। तुल्यता संबंध का मतलब जानते हैं आप, तुल्यता संबंध का मतलब जिसमें ये तीनों पाया जाए, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव, स्वतुल्य, सममित, संक्रामक तीनों पाया जाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, तुल्यता संबंध कहते हैं। तो इसको भी हम लोग देखेंगे एक एक करते हुए। सबसे पहले हेडिंग डालते हैं स्वतुल्य, स्वतुल्य बोले तो यहाँ पे ये नहीं रहेगा, स्वतुल्य, स्वतुल्य यहाँ से हम लोग हेडिंग डालेंगे। तो स्वतुल्य हेडिंग डालने के बाद हम लोग यहाँ से क्या लिखेंगे, तो स्वतुल्य हेडिंग डालने के बाद हम लोग क्या लिखेंगे, हम सभी जानते हैं कि स्वतुल्य होने के लिए हम सभी जानते हैं क्या होना चाहिए कि एक ही जैसे element x comma x R में बिलोंग करने चाहिए। ठीक, तो यहाँ से देखो हम लोग लिखेंगे माना हम एक ही एलिमेंट को लेंगे जो कि x में बिलोंग कर रहा है। X और y दो बुक दे रखे हैं लेकिन हम किसी एक ही की बात करेंगे। तो यहाँ से अब जब आपका x कॉमा y आर में बिलोंग कर रहा है तब आप कह रहे हैं कि x तथा y में पेजों की संख्या क्या है, समान है। जब आपका x x ही होगा तब आप क्या कह सकते हैं, तब यहाँ से आप कह सकते हैं x और x एक ही की बात करेंगे ना, x और x में पेजों की संख्या, पेजों, पेजों की संख्या समान है, पेजों की संख्या समान है। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या कह सकते हैं कि x comma x belongs to R, तब इस कंडीशन में आर जो आया आपका स्वतुल्य, स्वतुल्य है। ठीक, ये आपका आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट चीज हम लोग क्या देखेंगे, नेक्स्ट चीज हम लोग देखते हैं, आ, क्या देखते हैं, सेकेंड चीज हम लोग देखते हैं सममित। सममित देखेंगे तो सममित के लिए हम सभी जानते हैं क्या होना चाहिए। हम सभी जानते हैं कि अगर आपका ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है, यानी कि एक्स कॉमा वाई अगर आपका आर में बिलोंग कर रहा है, तब आपका वाई कॉमा एक्स भी आर में बिलोंग करना चाहिए। ठीक, ये हम सभी जानते हैं। तो यहाँ पे दो एलिमेंट हैं एक्स और वाई, तो यहाँ पे हम लिखेंगे माना एक्स कॉमा वाई दो बुक हैं जो कि एक सेट यानी कि ए में बिलोंग कर रहे हैं। तो इसको लेकर चलते हैं और इसको प्रूफ करते हैं। तो यहाँ से लिखेंगे सिंस जब x कॉमा वाई आपका आर में बिलोंग कर रहा है तब आपका कहा जा रहा है कि x और y, x और y यहाँ पे लिखेंगे x तथा y में, में पेजों की, में पेजों की संख्या समान है। ठीक, ये हमने लिख दिया पेजों की संख्या क्या है, समान है। जब आपका दो बुक हैं x, एक आपका बुक है x, एक बुक है आपका y, ठीक है, दोनों में पेजों की संख्या बराबर है, तो या तो जब दोनों में पेजों की संख्या बराबर है तो हम कह दें x में x बराबर है y के, और या फिर कह सकते हैं y बराबर है x के। जब आपका x और y में पेजों की संख्या बराबर होगी तो उसी तरीके से y और x में भी तो पेजों की संख्या बराबर होगी, y और x में भी पेजों की संख्या समान होगी। तो हमने क्या किया, x और y को लेकर चले थे और y और x हम लोगों ने प्रूफ कर दिया। तो इस कंडीशन में हम लोग लिख देंगे y कॉमा x आपका r में बिलोंग कर रहा है, तब यहाँ पर जो r आया ये आपका सममित है।
सममित है। तो ये हम लोगों ने प्रूफ कर दिया। अब नेक्स्ट चीज हम लोग क्या देखते हैं, नेक्स्ट चीज हम लोग देखते हैं यहाँ पे संक्रामक। इसको भी होना पड़ेगा तभी आपका तुल्यता संबंध कहलाएगा। संक्रामक तीनों अगर जिसमें पाया जाता है उस संबंध को हम लोग क्या कहते हैं, तुल्यता संबंध कहते हैं। ये कहता है कि अगर आपका x कॉमा वाई आर में बिलोंग कर रहे हैं, वाई कॉमा जेड आर में बिलोंग कर रहे हैं, तब आपका एक्स कॉमा जेड आर में बिलोंग करना ही चाहिए, तभी आपका संक्रामक होगा। तो यहाँ पे तीन एलिमेंट की बात हो रही है, तो यहाँ पे मानेंगे x comma y comma z A में बिलोंग कर रहे हैं। तो यहाँ से हम लोग इसको लेकर चलेंगे दोनों को और इसको प्रूफ करेंगे। तो यहाँ से लिखेंगे since x comma y belongs to R and y comma z belongs to R, ठीक, इम्प्लाइज that. अब देखो जब आपका x कॉमा वाई आर में बिलोंग कर रहा है तब आपका कहा जा रहा है x और y, x और y, यहाँ पे लिखेंगे x और y में पेजों की संख्या, x एक बुक है y एक बुक है, दोनों में पेजों की संख्या, पेजों की संख्या समान है, क्या है, इक्वल है। जब आपका x और y, आ, x और y, x comma y R में बिलोंग कर रहा है तब कहा जा रहा है x और y में पेजों की संख्या, आ, समान है। जब आपका, तब यहाँ से आप लिख सकते हैं जब आपका y और z, आ, मतलब आर में बिलोंग करेगा तो आप लिखेंगे y और z में पेजों की संख्या क्या है, समान है। अब यहाँ पे तीन बुक की बात हो रही है, तीनों में नंबर ऑफ पेजेस क्या है, इक्वल है, पेजों की संख्या क्या है, समान है तीनों बुक में। तब आप कह सकते हैं एक कंडीशन में आपने कह दिया एक्स और वाई में पेजों की संख्या बराबर है, दूसरे कंडीशन में आपने कह दिया, देखो एक कंडीशन में आपने कह दिया एक्स और वाई में पेजों की संख्या बराबर है, दूसरे कंडीशन में आपने कह दिया वाई और जेड में पेजों की संख्या बराबर है। अब तीसरी कंडीशन बची क्या, आप यही कहोगे ना एक्स और जेड में पेजों की संख्या बराबर है, तो यहाँ पे आप लिख दोगे एक्स और जेड में पेजों की संख्या क्या है, पेजों की संख्या समान है। यहाँ पे हमने तीन बुक क्यों लिया, क्योंकि संक्रामक में हमें तीन एलिमेंट लेने पड़ते हैं, इसीलिए तीन बुक है, तीनों में नंबर ऑफ पेजेस बराबर हैं। तब यहाँ से जब ये आपका ये भी समान आ गया तब हम लिख सकते हैं x comma z belongs to R, तब यहाँ पर आर आपका क्या हो जाएगा, आर आपका संक्रामक, संक्रामक है। ठीक है, तो तीनों देखो है आपका सममित भी है, यहाँ पे देखो सममित भी है, संक्रामक भी है और स्वतुल्य हमने पहले निकाला। ये तीनों जिसमें पाया जाएगा उसको हम लोग क्या कह देते हैं, ये तुल्यता संबंध। तब यहाँ पे हम कह देंगे आर तुल्यता संबंध, संबंध है। ठीक, ये इसका फाइनल आंसर हो जाएगा स्टूडेंट। आई होप कि आपको ये तीनों क्वेश्चन अच्छे तरीके से समझ में आएंगे। जो तीनों क्वेश्चन मैंने बताए सारे कॉन्सेप्ट मैंने अपना पूरा एफर्ट देते हुए समझाने की कोशिश की, फिर भी कोई डाउट है तो आप सीधे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके आगे के क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। वीडियो कैसा लगा वो एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। All the best.